IPL 2023 अपनी समाप्ति की ओर है, लेकिन ये जितना इंटरेस्टिंग रहा, उतना ही हैरानी भरा भी। इस मजेदार सीजन में कोई तगड़ा खेल गया तो कोई फेल हो गया, लेकिन बात होगी मुंबई और गुजरात के मैच की और कुछ बातें होंगी सीएसके की भी। आईपीएल के दूसरे क्वालिफायर में शुक्रवार को गुजरात टाइटंस ने मुंबई इंडियंस को बासठ रनों से करारी शिकस्त दी और मैच के स्टार परफॉर्मर रहे शुभमन गिल, जो लगभग हर मैच में इस सीजन में फॉर्म में नजर आए। सेकंड क्वालिफायर में महज उनचास बॉल में शुभमन गिल ने शतक जड़ा और अपनी टीम को जिताने में अहम रोल निभाया। गिल के शतक लगाते ही मुंबई इंडियंस के कप्तान रोहित शर्मा भी उन्हें बधाई देने से खुद को नहीं रोक पाए। इस मैच के दौरान ईशान किशन घायल हो गए, जो कि पहले से ही प्लेइंग इलेवन में थे। उनकी जगह आए विष्णु विनोद और नेहल भी इंपैक्ट प्लेयर बनकर मैदान में उतरे। बस इसी तरह मुंबई के सभी तेरह प्लेयर्स इस मैच में उतरे और हो गया ना ये तेरह प्लेयर्स वाला आईपीएल। आपको बता दें, शुभमन गिल काफी शानदार प्लेयर बनकर उभरे हैं। इस सीजन में शुभमन ने तीन शतक लगाए हैं। अगर मुंबई के खिलाफ खेले हुए मैच की बात करें तो शुभमन ने आईपीएल कैरियर का सबसे बड़ा स्कोर बनाते हुए एक सौ उनतीस रनों की पारी खेली। इस बीच उन्हें तीन बार जीवन दान मिले। सबसे पहले शुभमन को छठे ओवर में जीवन दान मिला, जहां 30 रन पर क्रिस जॉर्डन की गेंद पर टिम डेविड ने कैच छोड़ा। फिर छह रन बाद ही विकेटकीपर ईशान किशन ने गिल को फिर से क्रीज में वापस आने का मौका दे दिया। इसी वजह से गिल स्टंपिंग होने से बच गए। गिल को तीसरा जीवन दान तिलक वर्मा ने दिया। यहाँ तिलक बॉल को जज नहीं कर सके और उन्होंने कैच लेने की कोशिश तक नहीं की। हालांकि इसकी वजह से रोहित तिलक पर नाराज होते भी दिखे थे। बात अगर आईपीएल 2022 की करें तो चेन्नई नौवें नंबर पर ही रहकर वापस लौट गई थी, लेकिन इस बार टीम ने काफी जबरदस्त कमबैक किया और बेहतरीन दावेदारी खेलते हुए दसवीं बार फाइनल्स तक पहुंच गई। चेन्नई के पास भी काफी अच्छे प्लेयर्स हैं, जिनमें मास्टरमाइंड धोनी के अलावा शिवम दुबे, अजिंक्य रहाणे के साथ साथ स्पिनर तीक्ष्णा मोइन, मथीश पथिराना और अनकैप्ड तुषार देशपांडे भी मौजूद हैं। आपको बता दें, मथीश पथिराना और तुषार की वजह से ही चेन्नई डेथ ओवर्स में 38 विकेट ले चुकी है। अब इंतजार है फाइनल्स का, जिसमें आमने सामने दो धुरंधर टीम्स हैं। एक है गुजरात टाइटंस, जिसने आईपीएल में पिछले साल ही एंट्री मारी, लेकिन उसी साल शामिल होते हुए टीम ने कप को भी अपने पाले में डाल लिया। और दूसरी ओर है मंझे हुए कैप्टन कूल यानी महेंद्र सिंह धोनी की टीम, जो चार बार आईपीएल विनर रह चुकी है।